Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए इस तरीके की पोशाक और इसे बनाना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है। और ये मैंने बनाया है तीन से चार नंबर कान्हा जी के लिए, ये आप उन्हें आराम से पहना सकते हैं। देखिए हमारी ड्रेस का लुक कितना सुंदर आ रहा है और इसमें हमने बस ये लेस यूज़ की है और बाकी हमने कुछ भी खास बूटी वगैरह यूज़ नहीं की है। और साथ में है हमारी ये देखिए चोली कान्हा जी के लिए। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और बना लेते हैं कान्हा जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये स्क्वायर कट कर लिया, ये हमने बुकरम से कट किया है और इसका मैं आपको देखिए सात इंच हमने यहाँ पे लंबाई ले लिया और सात इंच ही हमने इसकी चौड़ाई ले लिया है। और मैंने इसमें फैब्रिक के यहाँ पे दो पीस कट कर लिए हैं, जो कि हमने थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए यहाँ पे कट कर लिया है। अब हमें एक कपड़े के ऊपर रख के ये इस तरीके से बुकरम के साथ इसको स्टिच कर देना चारों तरफ से अच्छे से। तो देखिए इतना करने के बाद हमें क्या करना है, बिल्कुल अच्छे से हमारा स्टिच हो गया। दूसरे कपड़े के ऊपर हमें यहाँ रख देना है इस तरीके से और जो बिल्कुल जो कपड़े का सीधा कपड़ा होगा वो सबसे नीचे रखा जाएगा। अब हमें क्या करना है, बुकरम पे हमें सिलाई नहीं करनी है, बुकरम के बिल्कुल बराबर बराबर किनारी पे हमें ये स्टिच करना है। स्टिच करने के बाद हम इसे देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। पहले हम इसे आधे आधे पे फोल्ड करेंगे इस तरीके से, एक बार और हम इसको यहाँ से फोल्ड कर लेंगे। बराबर बराबर फोल्ड करने के बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारा डबल फोल्ड साइड कपड़ा है उसको हमें यहाँ से हल्का सा छोटा सा सर्कल कट कर देना है। पौन पौन इंच की हमें यहाँ पे गोलाई देनी है। और इतना करने के बाद देखिए हमारा जो सेंटर है, आप किसी भी कॉर्नर से इसको इस तरीके से कट कर सकते हैं। और कट करने के बाद हल्के हल्के से कट आप कपड़े पे इस तरीके से लगा लीजिए, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी झोल वगैरह ना आ जाए। अब हमें इसको इस तरीके से पलट देना है, जिससे कि हमारा दोनों साइड फैब्रिक आ जाएगा और बीच में हमारा यहाँ पे बुकरम आ जाएगा। और फिनिशिंग देखिए बहुत ही अच्छी आ जाएगी इससे, ऐसा नहीं है कि इसके धागे वागे निकलेंगे। इस तरीके से अगर आप इसे पलटेंगे तो इसके धागे वगैरह, जैसे ये रेशमी कपड़ा है, काफ़ी सिल्की कपड़ा है, तो इसमें इसके धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। किसी पेचकस से या कैंची वगैरह की हेल्प से आप इसके इस तरीके से कॉर्नर को भी निकाल सकते हैं। बहुत अच्छे से इसके किनारों को अच्छे से सेट करते हुए बिल्कुल बराबर बराबर कर लेंगे हम इसे। आप चाहे तो इस पर एक बार प्रेस लगा के भी सेट कर सकते हैं। अब देखिए हमने यहाँ पे इतना काम कर लिया। इतना करने के बाद हमें ये जो किनारी ओपन है हमारी, वहाँ पे हमें ये स्टिच करना है। किनारे किनारे पे कपड़ा और बुकरम दोनों को इस तरीके से सेट करते हुए हमें यहाँ पे सिलाई कर देनी है, जो हमारी ओपन साइड बची है।
मैंने यहाँ पे प्रेस नहीं लगाई है, आप लोग प्रेस लगा सकते हैं क्योंकि प्रेस लगाने से बहुत अच्छे से ये सेट हो जाएगा, आपको स्टिचिंग करने में भी काफ़ी आसानी हो जाएगी फ्रेंड्स। तो देखिए हम इस तरीके से जो भी हमारी किनारी है उसको हमें यहाँ पे लॉक कर लेना है। अब देखिए हमने यहाँ पे इतना काम कर लिया है फ्रेंड्स। इसके बाद हमें गोटा लेना है और जो हमारी ओपन साइड है ड्रेस की उसको हमें यहाँ पे गोटा लगा के लॉक कर देना है। दोनों साइड से इसी तरीके से लॉक करेंगे। गोटे से लॉक कर सकते हैं आप या किसी रिबन वगैरह की हेल्प से भी कर सकते हैं। इससे इसका ड्रेस का जो हमारा लुक आता है फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत आ जाता है और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छे से हो जाती है। अब देखिए हमारा ये एक पीस तैयार हो गया। अब ने मैंने यहाँ पे एक पाँच इंच का देखिए लंबाई चौड़ाई में डायमीटर कट कर लिया सर्कल में, और ये दूसरे कलर का फैब्रिक आप चाहे तो कोई सा भी कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ मैंने ये रेड कलर ले लिया है। इसको हमें सबसे पहले क्या करना है, बुकरम पे सिलाई लगानी है, जिससे कि ये कपड़ा और हमारा बुकरम दोनों अच्छे से जॉइंट हो जाएंगे। बिल्कुल किनारे किनारे पे हमें फ्रेंड्स बहुत ही आराम आराम से यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। अब देखिए हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ इसका, इसको हमें कट कर देना है। अब हमने कट करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा था इस तरीके से फोल्ड करके हमने सर्कल को सेट कर लिया है। अब हमें दूसरे जो पीस है उसको हमें रखना है सर्कल को स्क्वायर पे रख के इस तरीके से सेट करते हुए इसको हम अच्छे से यहाँ पे स्टिच कर देंगे। आप चाहे तो इसको चिपका भी सकते हैं, मैं यहाँ पे स्टिच कर रही हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो इसको चिपका भी सकते हैं। चिपकाएंगे भी आप फैब्रिक ग्लू की हेल्प से चिपका लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। याद रहे फ्रेंड्स जो हमारी ओपन साइड है उस पर हमें सिलाई नहीं लगानी है, बाकी पूरे सर्कल पे हमें इसी तरीके से सिलाई लगा देनी है। अब देखिए हमने पूरा सिलाई कर दी है। अब हमारा जो कमर का हिस्सा है इसको भी हमें यहाँ पे सिल देना, जिससे कि हमारे दोनों पीस आपस में जॉइंट हो जाएंगे। पूरे सर्कल पे हमें जो कमर का हिस्सा है वहाँ पे सिलाई लगा देनी है, साइड में भी लगा देंगे। अब देखिए हमें यहाँ से कट करना है, जो हमारा सर्कल है वो जॉइंट है वो हमने कट नहीं किया, वो बहुत आराम से इस तरीके से आप कट करके, और ये जो कमर का हिस्सा है यहाँ भी हम कटिंग कर लेंगे इसकी। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे बेस बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। जो हमारा सर्कल का जो किनारी थी उसको भी हम इधर से गोटा लगा के लॉक कर लेंगे दोनों साइड से ही। इससे क्या होगा कि आपकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आ जाएगी फ्रेंड्स। और इसी तरीके से देखिए मैंने दोनों साइड को लॉक कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे देखिए समोसा लेस ले ली है।
आप चाहे तो कोई नॉर्मल लेस भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वही यूज़ कीजिए, बस थोड़ा सा पतली ही हो लेस। अब हमें देखिए यहाँ पे सर्कल पे रखना है और सर्कल पे बिल्कुल किनारे किनारे पे समोसा लेस लगा देनी है। इसका लुक फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास समोसा लेस नहीं है तो आप कोई भी छोटी पतली जो लेस मिल जाए आपको, आप उसको भी यहाँ पे लगा सकते हैं। ज़्यादा हैवी लेस हमें सेंटर में नहीं लगानी है। अगर हैवी लेस लगाना चाहते हैं तो आप कॉर्नर पे लगा सकते हैं जो हमने स्क्वायर कट किया था। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से सर्कल को हमने तैयार कर लिया है। और जो एक लेयर है हम क्या करेंगे, जो स्क्वायर है हमारा उसको भी हम समोसा लेस से ही पूरे स्क्वायर पे इस तरीके से लगा देंगे। और हम देखिए इतनी हल्की सी लेस है, हम ज़्यादा इसमें बूटी वगैरह कुछ यूज़ नहीं करेंगे। आप ये ड्रेस डेली में भी कान्हा जी को पहना सकते हैं, ज़्यादा हैवी नहीं होगी और लुक इसका हैवी आएगा, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तीन से चार नंबर कान्हा जी के लिए हम ये ड्रेस बना रहे हैं, तो आप दोनों को ही ये ड्रेस पहना सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे ये बेस इस तरीके से तैयार हो गया है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। अब मैं यहाँ पे और एक पट्टी ले रही हूँ। देखिए ढाई इंच की हमारी कम से कम चौड़ाई है और जितना भी आपका कमर का हिस्सा हो आप उससे दो इंच एक्स्ट्रा ही ऐसा इस और एक पट्टी कट कीजिए। अब यहाँ पे मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया जो हमारी और एक पट्टी है, और उसको हमें किनारे पे जो हमारी कमर का हिस्सा है दोनों को साथ साथ रख के बहुत ही आराम से एक एक पैर का यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। ज़्यादा हम मार्जिन लेके सिलाई नहीं लगाएंगे क्योंकि फिर हमारा जो कमर का हिस्सा होता है काफ़ी मोटा मोटा सा हो जाता है, तो इसलिए हम ज़्यादा मार्जिन नहीं लेंगे, एक पैर की सिलाई का मार्जिन काफ़ी हो जाएगा। इस तरीके से देखिए हमारा यहाँ पे ये कमर के हिस्से पे नेफे के लिए कपड़ा हमने लगा लिया है। अब इसे हम पलट के सीधी साइड ले आएंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारा जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने थोड़ा सा रखा है किनारे पे उसको इस तरीके से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हमें डोरी लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमारा ड्रेस का नेफा हमें बनाना है। पट्टी आप इस तरीके से लगाएंगे, बहुत ही आराम से आगे पलट के आ जाएगी, बिल्कुल भी आपका झोल वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। बस आप थोड़ा सा धीरे धीरे यहाँ पे बनाइएगा नेफा, क्योंकि जल्दीबाजी में सर्कल है थोड़ा सा तो इसमें झोल आने का डर रहता है, लेकिन अगर आप आराम से लगाएंगे तो बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे नेफा बना लिया अपने ड्रेस का और जो डोरी एक्स्ट्रा है उसे हमने कट कर दिया। अब हमारा देखिए ड्रेस बेस बिल्कुल भी रेडी हो गया है यहाँ पे। अब हम क्या करेंगे, देखिए मैं यहाँ पे ये शीशे वाली हमारी सर्कल में लेस है, आप चाहे तो इसे स्टिच भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगी कि आप इसको चिपकाई लीजिए क्योंकि यहाँ पे इसमें लेस में बीच में शीशे से रहते हैं तो सुई वगैरह लग जाए तो टूट जाती है, तो इसीलिए मैं इसे यहाँ पे चिपका दूँगी। अब देखिए हम चोली बना रहे हैं। चोली बनाने के लिए मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच का कपड़ा ले रही हूँ।
और इसकी चौड़ाई कम से कम हमारी यहाँ पे सवा दो इंच की मैंने पट्टी ले रखी है। एक पट्टी हमारी सवा दो इंच की हो जाएगी। अब इतना करने के बाद हमें दोनों साइड से इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमें बस किनारे पे सिलाई लगा के ये पट्टी दोनों इसी तरीके से हमें तैयार करनी है। थोड़ा थोड़ा सा अंदर मोड़ लेंगे। एक सवा इंच से ज़्यादा चौड़ी आप पट्टी कंप्लीट तैयार ना रखें, क्योंकि तीन नंबर चार नंबर kanhaji के लिए ज़्यादा चौड़ी पट्टी अच्छी नहीं लगती है, फिर उनके कंधे वगैरह ज़्यादा अच्छे से कवर हो जाते हैं, फिटिंग बहुत अच्छे से नहीं दिखाई देती है, तो इसलिए एक, एक सवा इंच से ज़्यादा चौड़ी पट्टी ना रखें। अब देखिए हमने यहाँ पे दोनों पट्टियों को तैयार कर लिया। इसके बाद हमें जो लेस हमने यूज़ करी है ड्रेस के ऊपर, वही हम इस तरीके से पट्टी के किनारे पे लगा देंगे और वहाँ से लगाएंगे जहाँ से हमने पट्टी पे सिलाई की है। दोनों ही पट्टियों पे इस तरीके से हम समोसा लेस लगा के पट्टी को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ हमारी देखिए दोनों ही पट्टियाँ बिल्कुल रेडी हो गई हैं। ये देखिए अब इस तरीके से हमें यहाँ पे ये तिरछा रख के हल्का सा इसको स्टिच कर देना है। एक के ऊपर इस तरीके, एक के ऊपर एक रख के इस तरीके से तिरछी सिलाई लगा देंगे तो हमारा चोली का शेप आ जाएगा यहाँ पे। अब देखिए हमारी ये चोली बन गई है और जो इसकी किनारियाँ हैं इसको मैं हल्का सा लाइटर ले रखा है मैंने, या आप माचिस वगैरह लेके भी इसको हल्का सा बर्न कर सकते हैं, जिससे कि ये रेशमी कपड़ा तो इसके धागे वगैरह यहाँ से ना निकले। अगर लाइटर नहीं है तो आप इस तरीके से गोटे से भी किनारियों को लॉक कर सकते हैं। अब देखिए हमने यहाँ पे गोल्डन कलर का गोटा ले लिया, जिससे कि हम चोली को यहाँ पे इसमें अटैच करके चोली तैयार करेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमारी यहाँ पे चोली भी बनके रेडी हो जाएगी। आपको जितनी लंबी डोरी रखनी है आप उतना ही लंबा गोटा यहाँ पे स्टिच करके तैयार कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी यहाँ पे रेड ड्रेस बिल्कुल बनके तैयार हो गई है और ये ड्रेस का लुक काफ़ी देखिए खूबसूरत आ रहा है और हैवी ड्रेस लग रही है, लेकिन ये हैवी इतनी है नहीं, आप इसे डेली में भी यूज़ कर सकते हैं तीन से चार नंबर kanhaji के लिए। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं आपको ये ड्रेस अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आपको मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आपके लिए ऐसे ही कंटेंट मैं बनाती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।